नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सर्मार्ग आज हम बात करेंगे गुड की जिसका सीधा सम्मंद मंगल से भी है और सुर्य से भी है गुड का टोटका इसलिए भी ज़्यादा प्रचलित है या पिर ज़्यादा जल्दी फल देता है क्योंकि इसका कोई नुकसान नहीं होता और फायदा तो जरूर होता है इस टोटके को या उपाय को किसी के अहित के लिए मत कीजिएगा नहीं तो इसका परिणाम बहुत बुड़ा हो जाता है तो अपने लिए अपनी चीजों को बेहतर करने के लिए ये प्रियोग आप चरूर करें गुड़ के प्रियोग से आप दुरघटनाओं से बस सकते हैं गुड़ का एक छोटा सा प्रियोग आपके जीवन के बहुत सारी परिसानियों को दूर कर सकता है तो आज हम गुड़ जो इक से बनता है आपको पता होगा और एक ऐसा उपाई जो अगर खास दिन में किया जाए तो इसका फाइदा आपको जरूर मिलता है आप जिस भी टोने टोटके या उपाई को करें अपने अच्छी चीज़ों को होने के लिए करें दूसरे को नुकसान पहुंचाने के लिए मत कीजिएगा तो चलिए हम जो तिस के अनुसार आज आपको एक छोटा सा उपाई बताएंगे देखे कई बार क्या होता है आप बे बज़ा गिर जाते हैं चोट चपेट लग जाती है मन में दुरगटना का भै बना रहता है अगर ऐसा कुछ जीवन में हो रहा हो तो इसका मतलब है आपका मंगल गड़बर है तब ऐसे में एक छोटा सा काम करें थोड़ा सा गुड हनुमान जी के मंदिर में जाकर अरपित कर दें हनुमान चालीसा पढ़ें और हनुमान जी से गलती छमा करने की प्राथना करें क्योंकि जब मंगल एक्टिव हो जाए तो थोड़ा सा चोट चपेट दुरगटना के योग बन जाते हैं तो आपके संकट तल जाएंगे कभी-कभी कुंडली में सनी के साथ क्योंकि यहां पर जो सनी देप के पिता हैं सूरिदेप वो अगर नीच का हो जाएं तो क्या होता है न खास कर अगर आपके छटे सप्तम अस्टम भाव में बैठ जाएं तो फिर ऐसे में सरीर में परिसानी जादा होती है अब इस इस्थिती में एक छोटा सा काम करें आप एक तो सुबह सुबह जो पहला आहार है वो गुड़ का खाईए थोड़ा सा और फिर दिन की सुरुवात करें और दूसरा आप गुड़ और गेहूं आपकी इच्छा जितना भी लेनी है आप आठ गराम भी ले सकते हैं आठ इसलिए क्योंकि आठ अंक सनिदेप का है और इसको आप बराबर मात्रा में लेकर पास के किसी मंदिर में या पीपल के नीचे रख दें तो आपके जीवन में जो सुरिक की परिसानी है वो समाप्थ हो जाएगी अब भूमी भवन को देने वाले भी मंगल होते हैं सूरे होते हैं अगर जीवन में भूमी भवन की प्राप्ति लाग प्रयास के बाद भी ना हो अपना मकान नहीं बना पा रहे हो तब एक छोटा सा प्रयोग करें किसी भी रविवार के दिन गाई को अपने मेली को चाट ले तो इसका मतलब है सिग्र अतिसिग्र आपकी मनुकामना पूर्ण होगी और संभव हो तो सनीवार के दिन सनीदेव के मंदिर में च्छाया का दान करें तो ऐसा करने से भी आपकी संपत्ती प्रोपर्टी में ब्रदी होती है बहुत सिंपल प्रयोग है लेक या फिटकरी डालकर पोच्छा लगवाएं या सफाई करवाएं तो आपके जीवन के धन की मुस्किलें दूर हो जाती है और धन अभी आता है कभी कभी क्या होता है आपकी मनुकामना लाख प्रयास के बाद भी पूर्ण नहीं होती धन परेसान कर रहा है कमाते बहुत हैं पर खर्च हो जाता है आप कहीं सही जगा इंवेस्टमेंट नहीं कर पा रहे अब आप परेसान हैं क्या करेंगे मनो कामनाओं की पूर्ती के लिए एक छोटा सा काम करना चाहिए साथ गुड की छोटी छोटी डली ले लें डेला वाला गुड मिलता है मार्केट में मिल है गुड की डली और साथ हल्दी की गाठ इसको एक साथ बांध लें अब किसी भी गुरुवार या रवीवार के दिन रेलवे लाइन के पास या कहीं रोड में फेक दें अपनी मन्नत कहें आपकी मन्नत पूरी हो जाएगी कभी कभी जीवन में बहुत प्रसानी बढ़ जाती है करजों में आप फज जाते हैं धन है कि टिक्ता ही नहीं आता ही नहीं आता है तो चला जाता है ऐसे में अगर आप गुड का नियमित रूप से परियोग करें तो धन आता रहेगा और नियमित रूप से हनुमान जी को गुड का भोग लगाईए तो इससे भी धन की मुस्किलें दूर हो जाएंगी और आप धन के मामलों में लकी हो जाएंगे मंगल का सम्मंद आपके भाई लोगों से हैं भाईयों से है और जो जब हम सुरी की बात करते हैं तो यहां भी सुरी को मजबूत करने के लिए गुड खाने की सला दी जाती है चुकि लाल रंग है गुड का अब अगर आपको अपने भाई बहनों से नहीं बनती हो या फिर लाख प्रयास के बाद ना जौब मिल रही हो अच्छी ना ही भूमी प्रोपर्टी हो रही हो तब ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिएगा किसी भी रभी बार या मंगल बार के दिन थोड़ा सा गुड आप कहीं भी पीपल के पेड के पास जाकर उसको दबा दे ऐसा करने से आपके जीवन की परिसानी दूर हो जाएगी अगर आप ऐसा नहीं भी कर पाएं तो नियमित रूप से चीटियों को आप गुड डाल सकते हैं देखिए मनु कामनाओं की पूर्ती के लिए छोटे छोटे परियोग तो किये जाते हैं तो ऐसे में अगर आप हनुमानजी को मनाना आपके लिए अपके लिए सबसेस्ट रहेगा क्योंकि हनुमानजी अगर प्रसंद नहीं हो जाए तो जीवन के किसी भी परियसानी को आप तक पहुंचने ही नहीं देते तब हनुमान जी पहले उनसे टकरानी होगी परेशानी को फिर आप तक आएगी तो एक बात हमेशा ही याद रखेगा मंगल वार चतूर्थी तिथी नौमी और चतूर्दसी तिथी इन तिथियों में आप किसी भी दिन ये प्रियोग कर सकते हैं वैसे आप रवी बार के दिन आखें बंद कर ये प्रियोग कर लें क्या करेंगे हनुमान जी का मंदिर जाईए थोरा सब गुड थोरे से भूने वे चने ले कर जाए और गुड के छोटे-छोटे 21 यानि 21 टुकडे ले ले अब एक घी का दिया जला ले और आप गुड का भोग लगाईए और भुना वो जो चना है हनुमान जी को घी का दीपक जला दे इसके बाद हनुमान जी से प्राथना करें कि प्रभू जीवन में बहुत सारी मुस्किले हैं जिसके कारण हम आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं सरदा मन से विस्वास के साथ प्राथना करें और ये जो गुड की डली और आपने अर्पित किया है भुना वो चना इसको आप एक ग्यारा देखे यहाँ पर क्या है ना एक ग्यारा चना लेना है और एक ग्यारा गुड की डली अब इसको आप हनुमान जी के सामने रखकर आप लगातार 21 दिन तक या फिर आप 21 टुकडे रखकर एक ही दिन पुजा कर सकते हैं अगर जीवन में अस्थाई संपत्ती की प्राप्ती लाख प्रयास के बाद भी ना हो रहा हो और यदि आपके कुंडली का सुर्य कमजूर हो जाए तब आप एक छोटा सा प्रियोग करें सुबह सुबह जो पहला आहार होगा वो गुड होगा यहीं थोरा सो गुड़ खाकर जल्पी कर कारी को आरंभ करें यानि कारे करने जा रहे हैं जो भी कारे अगर उस कारे को आप सुरुआत करते हैं तो आपके कारियों में आ रही बिगनवाधाएं धीरे धीरे समाप्त होने लगती है अगर आपके मन में किसी भी तरह का दुरगटना या सरजरी का भै हो तब तामबे के बरतन में गुड रखकर हनुमान जी के मंदिर में दान दे दें और फिर वहीं पर बैट कर हनुमान चलिसा का पाट करें ये परियोग आप कुछ समय तक लगातार करें दुरगटना योग कट जाएंगे एक बात हमेशा ही याद रखें अगर चाहते हैं आपको नौकरी में खूब सफलता मिले प्रशाशनिक सेवा में जाना चाहते हैं सरकारी नौकरी या फिर आप चाहते हैं जीवन में मान सम्मान खूब मिले आप दिन दूनी राच चोगूनी तरक्की करें तो रबी बार के दिन आप अदरक और सरसों का तेल का सेवन ना करें सरसों के तेल के जगाए आप कोई भी तेल खा सकते हैं और साथ ही साथ देखिए अद्रक का सेवन तो बिल्कुल भी मत कीजिएगा नहीं तो आपका सूरे उतना आपको अच्छा फल नहीं दे पाएगा जितना आप उमीद लगाये बैठे हैं वैसे तो रभी बार के दिन लाल साग भी नहीं खाना चाहिए भूजा जिसको हम मुड़ी पे कह रहा होता है ना भूजा जिसको कहते हैं वो भी नहीं खाना चाहिए लाल मसूर की दाल भी खाने से बशना चाहिए और रभी बार के दिन मश्ली खाने की मनाई है वैसे अगर आप चाहते हैं कि सरकारी नौकरी की प्राप्ती हो जीवन में आपका मान लेते हैं आपके कुंडली में सुरिका राजयोग बना है तब ऐसे में दिन के समय नौन भिज मत खाईए रात के समय आप खाली सकते हैं इमर्जिंसी है अगर वह ऐसे जरूरी है तो लेकिन दिन में मत खाईएगा दिन में जहां तक संभव हो थोरा परहिच करें तो गुड का महा प्रियोग हमने आपको बहुत सारा बताया आपको आसपास गाय नहीं है जिसको आप गुड खिला सके पास में मंदिर नहीं है दूर में हैं आप नहीं जा पा रहे है तब ऐसे क्या करेंगे तब आपके घर में जो तूलसी का पौधा है उसके पास याद रखिए तूलसी के पौधा में नहीं रवियार कुछ हुना नहीं है इसलिए तूलसी के पास ही आप गुड़ रख सकते हैं चीटियां खा लेंगी और आपने जिस भी प्रयोग के लिए रखा है वो कामना भी पूर्ण होगी फिलाल विदा लेंगे हर हर महादेब